उठा लिया जी, मैं जा रही हूँ आज फिर।
अस्सलाम वालेकुम, welcome back another vlog my YouTube family. क्या हाल है सबके? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज का न्यू व्लॉग करते हैं यहीं से स्टार्ट। हाँ जी जी मॉर्निंग हो चुकी है, नाश्ता हमने यहाँ किया, चाय शाय पिया और हल्का फुल्का कोई बिस्किट वगैरह लिया है। तो यहाँ मैं कर रही हूँ मुनीर का वेट, क्योंकि वो बाइक खड़ी करके पता नहीं कहाँ चले गए हैं मिरहा को लेके।
बैग ले लिया जी, मैं जा रही हूँ जी। अच्छा जी, मैं जा रही हूँ जी अब अम्मी की तरफ, वहाँ मुझे थोड़ा बहुत काम है।
तो मैं जा रही हूँ जी आज अपनी अम्मी की तरफ, क्योंकि मेरा कुछ दिन से इतना दिल उदास है कि मैं डेली कहती हूँ अच्छा आज जाती हूँ कल जाती हूँ।
ये डाला पता किसका खड़ा हुआ है, कहाँ चले गए हैं अब, चलते हैं जी, फिर बताती हूँ आप।
तो आज मैंने इरादा बना ही लिया कि मैं लाजमी जाऊँगी।
A few moments later.
अच्छा जी, मैं आई थी आधे रास्ते तक, आधे रास्ते तक आगे से मुझे मेरा भाई लेने आ गया। तो यहाँ से मैं अपने भाई के साथ जा रही हूँ जी घर। और यहाँ जी भाई मेरे कोई अपनी ही बातें हम लोग आपस में कर रहे थे, तो वो बोली जा रहे थे और मैं सुन रही थी। कभी मैं बात कर रही थी तो मुझे पूछ रहे थे नाश्ता करना है, तो मैंने कहा हाँ क्यों नहीं करना है, क्योंकि मैं घर से निकल के आई थी। यहाँ पे हम चौक पे रुके हैं, तो यहाँ से ले रहे हैं भाई मेरा हल्का फ्रूट, सबसे पहले लेते हैं यहाँ से नाश्ता, फिर चलते हैं घर की तरफ।
A few moments later.
मोड़ लेंगे। हम आ गए हैं जी घर। मिरहा की छेड़ा खानी हो गई है स्टार्ट। वो मिठू को देख रही है। रास्ते में वो डोंकी आ गया।
मिठू को जगा दिया, बोलो मॉर्निंग।
मैं आ गई हूँ जी अपनी छत पे, क्योंकि बारह साढ़े बारह का टाइम हो गया और नीचे मिरहा ज़रा तंग कर रही थी, तो मैंने कहा चलो ऊपर वो थोड़ा सा खेल लेगी। जानबूझ के ना उसके अंदर जा रही है, देखा ना फिर गिर गई है, कपड़े गंदे हो रहे हैं, खड़ी हो नीचे से। कोई अच्छी खासी धूप है, अब लगता है कि गर्मियाँ आ चुकी हैं और अब धूप में बैठने का ना मौसम भी चला गया, अब खुला मौसम आ गया अच्छा खासा। बहुत बुरी बात है, बहुत बुरी बात है। खड़ी हो नीचे से। देखा कपड़ों का हाल आपने, देखे नीचे से कितना गंदा कर दिया आपने ट्राउज़र। क्या करूं इस बॉल का मैं? ये ले पकड़े बॉल। हाँ इधर आ जाए, आ जाए। वो बुरी बात, फिर नीचे पर कपड़े गंदे हो रहे हैं, छत गंदी है।
One hour later.
ओ लाइट भी आ गई। वाह, ये क्या टेडी बियर है? मीरा आप तो इन जैसी लग रही हैं सबकी।
ये क्या बोला आपका?
डेढ़ बज गया अम्मी, वो है सुबह आठ बजे की लाइट गई हुई और अब आई है।
कितने बज गए?
डेढ़।
साढ़े आठ।
ये है जी हमारा बच्चा मेरा सोनू अरहम।
भी इनमें सब में मिधा को भी ढूंढे, मिधा अपने साइज़ के टैडी उठा के बैठी हुई है और यहाँ पे सब ही सब कुछ ही है, मुझे नहीं लगता कि कोई चीज़ नहीं है। वो अपने साइज़ से उठा के बैठी हो देख अम्मी।
One hour later.
लो जी, अम्मी के घर भी आने के बाद भी मैं आ चुकी हूँ किचन में, क्योंकि मेरे भाई को मेरे चावल बने हुए बहुत पसंद है और साथ में मेरी शामियाँ जो घर की बनाती हूँ वो बहुत पसंद है। तो वो स्पेशल मुझे सुबह कह के गए थे कि खाना तुमने आज बनाना है घर पे, तो कुछ मेरी बहन की छोटी की तबीयत भी नहीं ठीक थी, भाभी भी थोड़ी सी बच्चों में मसरूफ़ थी, तो मैंने कहा क्यों नहीं आज मैं ही बना देती हूँ। तो यहाँ मैंने ली है दाल और मैंने थोड़े से लिए हैं आलू और साथ में ली है मैंने चिकन। तो इनमें मैं डाल हर चीज़ को जो दाल थी वो मैंने दो घंटे पहले की भिगो के रखी थी। अच्छा जी, मैं यहाँ पे आलू लाजमी डालती हूँ। अगर आप लोगों को आलू पसंद नहीं है shamikabab में तो आप जो आलू हैं वो स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने डाले हैं स्पाइसेस, मैंने डाला है जी गरम मसाले के दो चमचे डाले हैं जी, एक चम्मच डाला है मैंने ज़ीरा पाउडर का और एक चम्मच डाला है मैंने नमक का और उसके बाद डाले हैं जी मैंने दो चम्मच, एक चम्मच मैंने या दो चम्मच मैंने डाले हैं जी हरी रेड वाले मिर्चों, रेड मिर्चों के। <laughs> मेरे यहाँ से मुझे भूल ही गया। और साथ में मैंने डाले हैं जी चार से पाँच जवे लहसुन के। तो थोड़ा सा पानी डाल लें आपने कि ये ज़्यादा घुल ना जाएँ। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल के इनको कर लिया है जी मिक्स। और हम लगाते हैं जी अब वेट दस से पंद्रह मिनट का, तो ये जल्दी से गल के हो जाते हैं अभी तैयार। अच्छा जी, यहाँ पे मैं क्वांटिटी का कोई हिसाब नहीं दे रही आप लोगों को, आ, सिर्फ मैं बता रही हूँ प्रोसीजर के मैं ऐसे बनाती हूँ। आप अपनी क्वांटिटी के मुताबिक हर चीज़ ऐड करने के बाद आप ऐसे प्रोसीजर के साथ बना सकते हैं। तो मुझे यहाँ थोड़ा सा पानी कम लगा, मैंने और डाल दिया और साथ में लगा दिया जी मैंने प्रेशर कुकर। तो मैं तकरीबन दस से पंद्रह मिनट का लगाऊँगी। और यहाँ जी मैंने प्रेशर कुकर जो मेरा ओपन कर लिया, तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि कैसे अलग अलग से खुली खुली सी दाल है। तो इसको अब हम करेंगे, पीसेंगे अच्छी तरह और साथ में फिर हम बनाएंगे shamikabab।
ये मैंने इसको मैश करने के बाद मैंने shamikabab जो टिक्कियाँ ये मैंने बना ली हैं। तो अब इनको हम करेंगे फ्राई। बना रहे हैं जी, शामी फ्राई कर रहे हैं। घी मैंने अच्छे से ना काफ़ी गर्म कर लिया मैंने। तो कभी भी शामी का कलर चेंज और ख़राब नहीं होता। घी को पहले अच्छे से गर्म करें और उसके बाद शामी फ्राई करें तो बहुत अच्छी सी लुक आती है। आपको मैं दिखाती हूँ फाइनल लुक।
लो जी, ये है मेरे फाइनल लुक शामी के, मैं आपको दिखा दूँ। तो आप देख सकते हैं कितने ही।
अच्छा जी, यहाँ पे देखें जी मेरे कितने क्रिस्पी और कितने मज़े के और कितनी प्यारी सी लुक आई हुई है shamikabab की। तो ज़रा भी कहीं से टूटे नहीं हैं, कहीं से सॉफ्ट नहीं हुए। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में लाज़मी बताइएगा कि आपको कैसे लगे। गैस की ना होने की वजह से और बिजली ना होने की वजह से यहाँ पे हम मैंने एक प्याज चॉप करके डाल दिया जी, साथ में मैंने घी भी डाल दिया तो ये अच्छे से हो जाता है ब्राउन। तो यहाँ मैं बना रही हूँ जी मिक्स vegetable pulao. तो यहाँ पे मैंने आलू काटे, गाजर काटे हैं, मटर हैं और बीच में मैंने दो टमाटर भी डाल दिए हैं और साथ में मैंने ये लहसुन के कुछ जवे हैं और प्याज मैंने ब्राउन होने के लिए रख दिए हैं। ये अच्छे से ब्राउन हो जाते हैं तो फिर इसमें हम डालेंगे सब कुछ। प्याज़ों को हल्का सा ब्राउन करने के बाद साथ में ही डाल दिए हैं जो मैंने जो लहसुन के जवे दिखाए थे उनको ऐसे क्रश करके डाल देते हैं इसके अंदर। अच्छा जी, मैंने लहसुन इसके अंदर डाल दिया है तो वो भी आपको नज़र आ रहा होगा। इसको हल्का सा करते हैं ब्राउन। ब्राउन करने के बाद मैंने डाला है जी दो से तीन घूंट पानी के, जो कि मैंने ऊपर से ढक्कन लगा दिया। आप इसको आधे से थोड़े से कप जितना पानी दे लें, मतलब जैसे कि तड़का लगाते हैं तो वो मैंने लगा दिया इसको। तो थोड़ा सा मैंने ढक्कन दे दिया ताकि इसका ऑयल उड़े ना, तो इसका अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है इसके अंदर। साथ साथ में ही मैंने लिया है जी बोनलेस चिकन लिया है मैंने, उसको छोटे छोटे मैंने उसके पीसेस कर लिए थे तो वो मैंने डाल दिए साथ ही, तो ताकि वो भी उनकी जो अच्छी सी यखनी है वो इसमें तैयार हो जाए। साथ में ही डाल देते हैं हम टमाटर ताकि इनका जो अच्छा सा सूप सा है ना वेजिस में हमारे में जज्ब हो जाए। अच्छा, हर चीज़ पकड़ के ना एकदम से चावलों में नहीं डालते होते, हर चीज़ को बारी बारी डालते हैं और हर चीज़ को फ्लेवर्स आने तक का इंतज़ार करते हैं। और ये पाँच मिनट हो चुके थे मुझे चिकन को भूनते हुए, इसके बाद डाली है जी मैंने ये वेजिस जो मेरी कटी हुई थी, गाजर, आलू, मटर और ये साथ में है जी चिकन क्यूब्स, ये मैं डालूँगी, इसमें दो होती हैं तो मैं इसमें डालूँगी जी वन। इससे ना ज़रा जायका बहुत अच्छा सा आ जाता है। तो ये वन क्यूब्स मैंने डाल दिए हैं vegetable pulao में। ये जब तक सारी चीज़ें ना हो तो तब तक मज़ा नहीं आता। तो यहाँ पे मैंने डाला जी एक चम्मच नमक का, सूखा धनिया पाउडर डाला और साथ में डाला जी मैंने गरम मसाला। अच्छे से कर लेते हैं इसको मिक्स और ऊपर लगा देते हैं इसके ढकना ताकि ये अच्छे से जो सब्ज़ियाँ हैं उनका बॉयल आ जाए और फिर हम इसमें डालेंगे चावल। यहाँ जी हमारी वेजिस हो चुकी हैं सॉफ्ट और अच्छा खासा बॉयल भी आ चुका और इतना मज़े का टेस्ट लग रहा है। तो यहाँ मैंने पंद्रह से बीस मिनट पहले जो चावल भिगो के रखे हुए थे वो डालती हूँ जी मैं इसके अंदर। तो इनको बार बार चमचा नहीं हिलाते ताकि सब्ज़ियाँ भी ना टूटें और चावल भी ना टूटें। तो ऊपर लगा देते हैं जी दस मिनट के लिए ढक्कन और साथ साथ आप थोड़ा थोड़ा देखते रहे, ये नहीं कि उसको रख के भूल जाना। और ये हमारा पानी हो चुका है जी खुश्क साथ में रख दिया जी मैंने तवा, क्योंकि तवे के बिना मैं दम नहीं लगाती, मेरे चावल नीचे लग जाते हैं तो मैं कहती हूँ एक दाना भी नहीं लगना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया जी दम। लगा के अच्छे से उसको देखते हैं कि उसने दम लगा या नहीं लगा, नहीं तो फिर ये गाना हो जाए कि दम दा भरोसा यार आवे ना आवे। ये देखिए मेरे चावल कितने मज़े के और खिले खिले से पके हुए हैं। डिश आउट करते हैं और आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ जी इसकी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह खूबसूरत और ऐसे खुशबुओं के हुले आ रहे हैं। आज तो मेरे भाइयों ने कहना है कि बस दिल जीत लिया, क्योंकि शादी से पहले जो मैं चीज़ें बनाती थी अभी मेरी शादी हो गई और वो मेरे घर आते हैं तो ये चीज़ें खाती हैं, लेकिन अब मैं आई हूँ तो उन्होंने कहा स्पेशल फरमाइश पे कि हमें ये बना के दिखाओ, खिलाओ। तो ये मैंने आज बनाए हैं डिश। तो आप लोग मुझे लाज़मी बताइएगा कि आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ कैसी लगी। इनको जो चाइनीज़ चावल कह लो या मिक्स वेजिस पुलाव कह लो, तो ये बड़े मज़े के बने हुए हैं। साथ में है जी shamikabab। और ये हो चुका है जी हमारा डिनर तैयार, क्योंकि मैंने डिनर बनाया है तो रात में मेरे भाई वगैरह घर आते हैं, तो लाज़मी बताइएगा कि आप लोगों को हमारा डिनर कैसा लगा। बड़ी मज़े की खुशबू है।
One hour later.
यहाँ जी खाना शाना खाने के बाद मैं जा रही हूँ जी अब वापस अपने घर, क्योंकि सुबह से हो चुकी है शाम। तो मैं एक दिन के लिए आई थी सिर्फ, मुनीर आ चुके थे और मुझे वो लेने के लिए, तो खाना शाना खाया हम लोगों ने अच्छे से। तो अब हम जा रहे हैं वापस। मुनीर आज क्योंकि वैलेंटाइन डे है तो मुझे पूछ रहे हैं कि फ़्लावर लेना है, तो मैंने कहा दिलवा देंगे तो ठीक है। तो यहाँ पे मुझे उन्होंने कहा है कि रोक लेते हैं, तो जल्दी से लेते हैं जी एक फ़्लावर और साथ में लेते हैं जी गजरे। यहाँ से हमने सब कुछ लिया जी। यहाँ आ चुके हैं जी हम घर, और यहाँ मुझे पहना रहे हैं। और वैसे ही मुनीर को इन चीज़ों का शौक़ नहीं है, लेकिन मैं इन चीज़ों की बहुत शौकीन हूँ, तो मैं कहती हूँ इससे ना मोहब्बत का इज़हार होता है। तो यहाँ जी पहनते हैं जी गजरे। तो आज का व्लॉग करते हैं जी यहाँ पे ख़त्म। उम्मीद करती हूँ आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। बहुत सारी दुआओं के साथ आज का व्लॉग यहाँ पे ख़त्म करते हैं। और यहाँ पे मुझे फ़्लावर देने के बाद मैंने कहा कि मेरा गिफ्ट तो कहते मैंने तुम्हें कहा था बाज़ार चलो, तो मैं उनसे हाँ चीज़ मांग रही हूँ, तो वो मुझे हाथ मिला के कह रहे हैं कि ठीक है ठीक है। चलिए जी आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।